हजारों लोग अपने इंटर्व्यूस में ये गलतियां करते हैं, जिसके वज़े से उन्हें नौकरी से हाथ दोना पड़ता है अक्सर लोग इन छोटी-छोटी बातों को ध्यान नहीं देते लेकिन जो इंटर्व्यू लेता है उसको हर छोटी-छोटी बात भी जरूरी लगती है हेलो एवरिवन, आप सबका स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इसे 5 गलतियों के बारे में जो अक्सर लोग अपने इंटर्व्यूस में करते हैं ये 5 गलतियां उनके इंटर्व्यू को और भी ज़्यदा खराब बना देती है तो इस वीडियो को अन तक देखिए और अपने आने वाले इंटर्व्यू को बिना किसी गलती के दीजिए आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके उस बेल नोटिफिकेशन को दबाए ताकि आप हमारी कोई भी वीडियो मिस ना करें तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहली गलती जो लोग अक्सर करते हैं वो है एक अच्छा eye contact maintain ना करना एक research से पता चला है कि लगबख 67% लोग interviewer से eye contact maintain नहीं कर पाते सही eye contact बनाना आपके confidence और आपके trust को दर्साता है और interviewer को ये लगने लगता है कि आपको इस job में सही में interest है अगली गलती जो लोग अक्सर करते हैं वो एक company के बारे में सही जानकारी ना रखना करीब 47% लोग ऐसे होते हैं जो अपने interview में बिना सही जानकारी के interview देने चले जाते हैं अगर आप उस company के बारे में research करके जाते हैं और थोड़ी जानकारी collect करके जाते हैं तो आप interviewer के सवालों के सही जवाब दे सकते हैं और आप उनसे relevant सवाल भी पूछ सकते हैं तीसरी mistake है interview के दोरान बिल्कुल भी smile ना करना वैसे तो देखने पे ये बहुत बड़ी गलती नहीं लगती लेकिन ये आपके लिए game changer हो सकता है क्या आप जानते हैं कि लगबग 38% लोग अपने interview के दोरान बिल्कुल भी नहीं मुश्कुराते अगर आप एक हलकी मुश्कुराहट अपने चेहरे पे रखते हैं तो ये आपके positive attitude और placing personality को दर्शाता है और इससे आपका interview और भी ज़्यादा अच्छा हो जाता है चौथी mistake है अपने interview के लिए सही dress up होके ना जाना ऐसा पता चला है कि लगबग 33% लोग अपने interview में सही कपड़े पहन के नहीं जाते अगर आप company culture के हिसाब से सही dress पहन के जाते हो तो interviewer को लगता है कि आप उनके company में काफी असानी से fit हो जाओगे और ये उनके लिए एक plus point भी हो सकता है तो वो last mistake जो हमारे list में है वो है lack of confidence लगबग 26% candidates अपने interview से पहले या फिर interview के दोरा नर्वस हो जाते हैं और वो अपना confidence भी खो देते हैं कई बार interviews काफी ज़्यादा मुस्किल हो सकते हैं लेकिन फिर भी अगर आप अपने confidence को बनाए रखते हैं तो वो आपके खुद के भरोसे को बढ़ाता है और इससे interview और काफी ज़्यादा impress भी हो जाता है तो ये थे वो 5 गलतियां जिनसे आपको हर कीमत पर बचना होगा अगर आप नए skills, job interview, इत्यादी के बारे में अधिक जानना चाते हैं तो आप हमारा website विजिट करें और वहाँ पे career tv section का उपयोग करें या फिर आप हमारा android app भी download कर सकते हैं वहाँ पे आपको अपने skills को develop करने, नए नौकरी को पाने और इस तरह के विविन्न प्रकार के curated videos मिलेंगे अगर आपके मन में अभी भी कोई सवाल है या कोई doubt है तो हमें comment करके ज़रूर बताएं आप इस video को भी like करें और ऐसे ही दूसरे informational videos को देखने के लिए हमारे channel को subscribe करें अगर आपके मन में अभी भी कोई idea है तो उसके बारे में हमें ज़रूर बताएं हमें ऐसे videos बनाना पसंद है जिससे आपकी मदत हो अगर आपको लगता है कि ये video किसी और के भी काम आ सकता है तो इस video को ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करें तो हम लेते आपसे अलविदा और मिलते हैं अगले वीडियो में